नमस्कार आजना आपना वर्चुल क्लास ट्रेनिंग सेशन दर्मियन आप सबनों हादिक स्वागत करूछू आजे हूँ आईटेमा चालता मशिनी स्टेड अंतरगत लेशन नंबर आढ शाड़्टrim विसे आप सबना महीतीकारम्नι मांखद्रशन आपिश तो आपड़े चालू करिए के implementing गीयों डंट डिवाइश्नोट दीवाइस तो व्र कोलिंग डिवाइस यहनो आप्लेव परिच्चह सामंने महीती होपिए तो चेपर मशिन मा paper करिए दर्मियान जौब ने मजबहती पकड़ाओ जरूरी छे तेने मसीना टेबल साथे फीट लगावा थी कटिंग करिया दर्मियान लागता बढ़ों ने जौब सहांद करी सके ते माटे जोज़ोधी पध्यत्यों नो प्योग करम आवे छे शेपर कटिंग दर्मियान पकड़ाओ जरूरी छे काराण के तेना दर्मियान जे बढ़ों लागे ते तेना थी जौब खसी सके चे तो तेना माटे आपड़े प्रत्थम येने मज़ोधी पकड़ाओ ये जरूरी छे हवे जौब ने आपड़े पकड़ाओ अमाटे सेपर मशीन माटे मसीन वाईस नो उप्योग करमाँ छे वाईस एटले एक जौब ने पकड़ाओ अमाटे नू साधन छे जेने आविश्यक मजबूत्ते नो आधार स्थीर अथवा परतो हो छे नेमी थाकार ना अने नाणा जौब उपर कटिंग करिया करवा सेपर मशीन उपर सेपर वाईस नो प्योग करमाँ आवे छे हवे सेपर वाईस माँ बे प्रकार छे जे माँ प्लेइन वाईस अने स्लीवे बेस वाईस हवे प्लेइन वाईस तम्हें फिगर माँ जोई सको छो के प्लेइन वाईस आप्लेइन वाईस छे जे माँ टेबल छे नीचे दर्सायलो छे ए सेपर मशीन वाईस नो टेबल छे जेना साधान प्रकार ना जौब ने पकड़ा उसे गारे छे आवाईस फिक्स रेतो होँ थी वाईस ने फिरी सकतो न थी तम्हें जोई सको छो के आव टेबल उपर आवाईस ने फिक्स एक स्थीती मां राखे छे बोल्ट थी तेने फीट करे लो छे जे बोल्ट आवाईस टेबल छे जे टी स्लोट मां छे तेना उपर आव बोल्ट आव प्लेइन वाईस ने फिक्स करे लो छे तो टेबल उपर टी स्लोट मां बोल्ट वड़े फिक्स पकड़ा आवाँ छे हवे स्वीवेल बेज वाईस आप राण एक प्लेइन वाईस नोज प्रकार छे पन तु तेने जेने गोडाकार बेज उपर फिट करावाँ आवाँ छे आता में जोई सक्को छे के आटेबल उपर छे टेबल उपर आ टी स्लोट उपर जो बोल्ट फिट करे लाँ छे पन आ चेक प्लेइन वाईस अच्छे जेने आ डिगृ मां फिरीवी सकाए छे तो जेने अनौरूप आपड़े जोब ने जेटली डिगृ मां मटियल रीमूव करबूाँ होई ए प्रमाने आंपड़े करी सक्किये छे हवे जौब ने पकड़ावा माटे हाल सेपर मशीन मां मेगनेटी चक नो पन उप्योग करवा थी जेटलिव असरकारक प्लेंड वाईस ने स्वीवेल वाईस न उप्योग करवा थी एना प्रामाण मां थोड़ो उप्योग उछो करवा मावे थी अधर आजकार लागत हो यह उसांद करी सकेते वह न थी थी हाल मा तो प्लेंड वाईस नो जापने अने स्लीवेल वाईस नो उप्योग करवा मावे थी आवे जोबने डिजाइन मुझे फिक्चर नो उप्योग कराऊंचे फिक्चर एटले के यह वुँ फिक्चर नो के जटील जोबना आकार एटलो बदो जटील होए छे जेनी उपर मसिनिंग दर्मियान आपड़े जोबने जुदी-जुदी प्रोसेस करवानी होचे जेना ज जुदी-जुदी आकार होए तो यहने थिए वाइस ने जुदी-जुदी प्रमाने फिर्वी सकातो नथी तेथी एक जुद्यात मुझेब जॉबने फिक्स आकारों पकड़ा एटलो फिक्चर नो उप्योग द्वारा आपणे जुदी-जुदी स्थितीमा एणो सिद्धी रिते पकड़ावी सकाए छे जो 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 दी डिसाइन डिवाइस मुझब नीचे मुझब छे बोल्ट ने क्लेंप पैरेलल चीज टॉप पीन टॉंग स्ट्रीम टॉडॉग एंगल प्लेट वेज वी ब्लोक विद क्लेंप ब्रेस अने सेपर सेंटर हावे आपने जो बोल्ट ने क्लेंप आद तमें फिगर मां जोई रहा छे का एक लांबो टी आ स्लोट नो बोल्ट छे टी आका नो बोल्ट छे जो जुब नी नजीक मां बोल्ट राखाँ मां राखवों जुए जेति क्लैंपिंग दबान फलकन ब्लोक उपर पड़े नहीं आने जॉब उप परज तेनु दबांड रहे नहीं के फलकलम ब्लोक उपर आम फलकलम ब्लोक नी उंचाई अन्य क्लेमप करेला जौब नी उंचाई समान सपाटी हो चे ते काल जी राकवी ज़रुरी छे प्रफिगर में जोई सको छो के आँ फलकाम ब्लक छे और वर्क पीस से तो आपने बोल्ट क्लैम कर ले जे थी फलकाम ब्लोक उपर आपनों असर बढ़नू दबान नू असर ना पड़े और वर्क पीस उपर असर पड़े यह तमें आगल में जनाएवे पमुझब हाँ जोब नी नजीक मां बोल्ट राखवो जोए जे थी करी ने जोब मजबूताई थी पकड़े लो रहे और फलकाम ब्लोक ने उपर वर्क पीस समान अंतरे दवान पूर्वक गोठवाई सके हावे क्लेंप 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 सेपर मसीन जोब ने सेपर मां पकड़ाव मांटे अने क्लेंप न उप्योग कराव मांवे चे सामीर ते डिवाईस न उप्योग नेमीतरी ते कराव मांवे चे आम आटे उप्योग मा लेवाता बोल्ट T हेड दरावेचे जेथी ते टेबल ना T स्लोट मा विवस्तित बेसी सके तेनी बोडी मा वदारे लंबाई मा आटा आपेला होवा थी आतमे आगल जोई गिया प्रमाने आने बोडी मा आटा जेम वदारे होए तेम मोटा साइड ना जोब पकड़ा माटे आने आसानी रहे छे आवे तेनी बोडी मा वदारे लंबाई ना आटा आपेला होवा थी जुदी-जुदी जोब माटे एककज बोल्ट नो उप्योग करी सकाए छे अने क्लेंपिंग माटे उप्योग वा लेवाता क्लेंप जुदी-जुदी आकार ना अने डिवाइस होँ छे तेना जोब नी डिवाइस डिजाइन अने आकार अनुशार जो करवा मा आवे छे जुझे दा आका ना क्लेंप जॉब ने क्लेंपी कराने रीत आपने यह फिगर मा जुई सके छे आ छे आतमे जो आ गोस नेक प्रकानो क्लेंप छे पची आ यू स्ट्रेप छे आ स्ट्रेट टाइप छे आ बैंड छे जे जुदी जुदी आकार प्रमाणे आपणे क्लेंप एना उपर फीट करी सके छे बॉल्ट द्वारा आ हवे परलल्वाइस आ हैख परलल्वाइस मं ऐसरी त्हें ग्राउन्ड करेले श्टील स्ट्रीप नो उप्योग थाए छे अवे तमें आ जो आ जो छे आने आज यह दर्सावी चाहाँ स्ट्रीप आज इस स्टेनले स्टील जीवी के एवा मटियल नी बनावी ली छे जह माँ तमें जॉब ने वच्चे मुकवा थी यहने मजबूताई मजबूताई रहे छे हवे स्टोप पीन, टॉंग स्ट्रीप ने टोडोक्स आ सामनी दित्ते एक स्टोप पीन मां एक गोडाकार बोडी हो छे अने स्टोप पीन नो सवती वजार्यूप्योग मोटा आकान ना उपर ती मोटा स्क्वेर तथा निच्चे ना पात्रों गोडाका वाग हो छे तेमा एक स्क्रू लागे छे जिनी अक स्टीजमा वरेंजिते अथवा 1310 इंकलाइन हो छे विएसर ćुमा उपन ना भागे फात्रों तथा 14 हो छे तेमा पन 1310 नमेले स्क्रू लगाल हो छे तेना निचेना पागोन आकार मोटा बनावेला चे जेती T-Slot मां भतारे सारीते बेसी चेके चे आ पीन ने पोपेट पन कहे चे तमें जो ही सको चो जो आज टोप पीन चे अनि तेना आकार प्रमाणे यां उपर थी जाडा आने निचे थी साकडा बनावेला चे हवे आ फिगर मा तमें जो ही सको चो के स्टोप पीन आ त्रासी राखेली चे आ स्टोप पीन यां सीधी टेबल साथे फीट छे टी स्लोट मां अने आ स्टोप पीन साथे आ त्रासो टोडोक्स राखेलो चे जे आ वर्कपीस चे जे वर्कपीस पातली साथ नो चे जेनू आ टोडोक्स थी एनू फिक्स करेलो चे जे थी ते हली सके नहीं यां टोडोक्स अन्यू तमें फिगर माँ जोई सको चे यांने आगली साथे थी पाछलो चेसे पाचल आ पातलोस चे जे पाचलोस आसे त्यां स्कुरू वर्डैकें आ राइट करी सकाए छे आ तमें जोई सको छो फिगर मा ने आ टोड डोक्स ना वीवित प्रकार वाप्या छे जे राउंड बंट एडज पछी बीवेल एडज पछी राउंड पॉइंटेड प्रकार ना टोडोक्स हो छे जेनी साइज अने आकार प्रमाने उप्योक थाए छे हवे जयारे घणा पातला जोबने पकडवानों होई त्यारे आपड़े आ टोडोक्स ना वुप्योक करामा छे जेन फिगर मा आपड़े जोईू के आ पातलों पीस छे तो आने वरक पीस ने पकड़ा माटे टोडोक्स ना वुप्योक करामा आवे छे यहाविं श्ट्रोप पीन साथे टोल कईց हमें वाधारे जाडाहीना लउम्म क्शेंस्टूप सेक्शन मारी जॉबनार जॉबने दिश्विंक stigma फि्चर 주는 दोत में ट्रין जुदिववन चलिक आनी जुदिविए जाडाहीना बेर હોલ આપેલો છે અને હોલ માંં ધવરા ફીટિંગ કરાંમ આવે છે અને આ બાજુ તમે જોં પીતીં પીટંઓ કરાંમ पॉपट्वाड़ टबद अच्ट वो पाड़ शिया और से खरी शुक्त व मंधर Chance करकताथ और उप्रीम पनावे तोर्द टुरैर्ट्वट वहाड़ है ककषे सुनल प्ले Crispy छी अश्च्टावर ऑट ने सब्सक्राट पकर लुँए आ टेबल छे जे T-Slot आकर मच छे आने तेने जॉब ने आ जॉब ने एंगल प्लेट छे आ तमें जोई सको छोगे 90 एंगल छे तो आने पकड़ा माटे आपड़े C-Clampe न उप्योग करी छे तो आवा जॉब ने पकड़ा माटे C-Clampe न उप्योग करी ने आपड़े जॉबन ना टेबल ना टूकड़ा नो हो छे तमें आ फिकर माँ जोई सको छो के वेज छे जे लोखान टूकड़ा नो टेबल भाग छे जे निचे राकी ने जोब उज्यको अथवा मुझे पकड़ा माटे अथवा वाइस ना जोनी वच्चे खाली जिग्याने भरवा माटे करा वेज नो उप्योग आ जो श्टॉप पी ना पिली छे अने वेज स्ट्रीप छे तो अब बैवनने वच्चे वर्कपीस ने खाली जग्या परा माटे वेज ब्लोक नो उप्योग करा माँ छे निचे भी तमें जोई सको छो के फीलर ब्लोक एनो खाली जग्याने वेज हली न आज सके एन माटे फिलर ब्लोक आपेलो छे तो आवी दी ते आपणे वर्क पीस ने टेबल साथे भराव माटे वेज नो उप्योग करिये छे हवे जौब नी बीजी बाजुए तथा स्टोप पीन नी वच्चे एक फिलर ब्लोक भी मुक्यो छे जो तमे आज जोई सको जो फिलर ब्लोक छे जेना थी करी ने उपर वेज ब्लोक तो छे पर नी चे फिलर ब्लोक ने मुक्यो थी ते मसीनिंग दर्मियान तेनू वाइब्रेशन थसे नहीं हवे आखास करी ने वेज प्रकार नामा ब्लोक जेरे ओपरेशन करवानू होए त्यारे वी ब्लोक नोप्यो करवाँ आज तमे जो इसको छो आप फिलर मा के टेबल उपर आपड़े वी ब्लोक मुक्यो थी ने तेनी उपर आख्लैंपिंग करी अने आ वर्कपीस ने मुक्य प्रकार मन होए त्यारे आ वी ब्लोक ने मुक्यो जरूरी छे जेना थी करी ना आपड़े मजबूदा थी पकड़ी सकी है हावे वी ब्लोक वीथ क्लैंप आकरी दर्साय मुझे वी ब्लोक उपर गोड़ा कार गोठा हमावे छे तेमा टी ब्लोक टी बोल्ट ने मसीन ना टेबल ना स्लोट मा फसा हमावे छे वी ब्लोक नी समांतर स्टेब ब्लोक नी गोठावनी क्लैंप ने मजबूदाई नी सपाटी दमाज स्टेब ब्लोक उपर सेट करीने टी बोल्ट नी नट टा करीने फीट करा मा आवे छे फिगर मां जो ही रहा छो के आ वी ब्लोक उपर आ राउंड बार छे तो तेने आपने राउंड बार मां राउंड बार हुआ थी नानो पीस ने मजबूताई माटे आ वी ब्लोक मुकेलो छे आने आ टीब बोल्ट तेने मजबूत टाइट करवा मावे छे आ वी ब्लोक ने बीजी साइड आ श्ट्याप मुकेला छे जे प्रमाने आनी वर्कपीस नी उन्चाई हसे ए प्रमाने जा आपड़े श्ट्याप उपर भी एटलिच उन्चाई है आपड़े आज टीप ने मुकी सक्किये छे जोब ने यहनु जॉब नी जारे मशीनिंग करवा मावे त्यारे यह हलसे नहीं, आपड़े सलता थी आ जॉब उपर आपड़े मशीनिंग करी सकिये जे ब्रेस हावे ब्रेस है एवू उच्छे के लांबा जब ने मजबूत ठी पकड़ा माटे ब्रेस नों ती ब्लोक ती बोल्ट वाड़े ये ये थी पकड़ाई सके चेए पन आ ब्रेस ए लांबा जोबने मजबूत आथी पकड़ा माँटे ब्रेस नुप्योग कराम मावे चे हवे जॉब ने पकड़वा माटे मुख्य मुद्धा के जॉब ने अपड़े पकड़वा हो तो पहला आपड़े सू काल जी लिवी हवे जॉब ने लगावता पहला टेवल ने बराबर साप करो जीए जॉब उपर नी बर्स बराबर साप करो जीए जिती करी ने बर्स निकली जसे तो जॉब ने येने समान रिते येने वाइसमा फीट करी सकते वे जॉब ने वाइस मां समानतरी ते फीट पकड़ा हो जीए जॉब नी उपनी सपाटी वाइस ना जो नी उपनी सपाटी थी 10 mm जेटलो उपर बाहर रहे ते रीते जॉब ने लगा हो जीए केम के आम करवा थी आपड़े जॉब ने उपर 10 mm जेटलो राखवा थी आपड़े जॉब नी वाइस ना जे भागो हसे तेने टूल अड़से नहीं अने एने सरल थी मसीनिंग करी सकाए चे जो 10 mm जो उपर आपड़े कालजी ना राखिये 10 mm जेटलो उपर जॉब ने ना ले जीए तो तो टूल ने आपड़े नुक्सान थी सके चे हवे जॉब ने वाइस मां टाइट करे अब बाद आपड़े सौप्ट हैमर अथ्वा नायलों हैंबर वड़े जॉब ने हड़वा फटका मारी चेक करवा पड़े कैम के वच्चे क्यारेक वाइस ने आपड़े व्यवस्तित सपाटी मल से नहीं तो तेना माटे हवा फटका मारी ने योग्या रीते तेने बराबर गोटवी दो तो तेना थी तम्मारे योग्या सर्फे सर्फेश फीनिस मल से हवे नानी साइज ना गोडाका ने जोब ना पकड़ाओ माटे आपड़े वी ब्लोक नो उप्योक अगाउ जनाय प्रमाणे में कहीलो कि वी ब्लोक नो उप्योक करवो हवे जोब ने फाइनल साइज मा फीट करता पहला लेवल फिनिसिंग अत्वा स्क्वेर्नेस चेक करवी खुब जरूरी छे क्यमके लेवल फिनिसिंग अन्य स्क्वेर्नेस ना होए तो जोब आपने योग्या साइज मा मल से नहीं तो आखास कालजी राखवी के स्क्राइनेस चेक करवी और योग्य मापसाई चका सी लिवू जो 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 जोब मोटा ने वधारे वजन्दार हो तो जर्यार मुझ जब क्लैंप और टेबल नी पसंगी करीने टेबल साथे लगाओ जीए जोब ने वाइस क्लैंप मां बराबर फीट पकड़ाओ और जेथी कटिंग फोर्स ना कराने ते फरी ना जाए हवे खासा काल जी राखे के आपड़े जारे मशीनिंग प्रोसेस चालू करिये त्यारे नट बोल्ट एना टेबल ना टाइट कर देवा अने वाइस नो भी चेक करी लेवू हवे पात्राब मटेरल माठेस पड़ेशिल जीग नो उप्यक करवो किमके मोटा मटेरल माठे ता आपडे प्रोसेस कर आईट सकेए यिपने पात्रामटेरल होए तो जीगनों उप्यक व्यासाइट कर सेखें जींके जीगनों अ più थी अपड़ा फट्ट मटेरल भी नहीं अने कटिंग फोर्ष लगावाथी वाइस ना बॉक्स नाट अने स्कूरूर निउखसान थाए छे हुए तमें जुई सको छो के आ फिगरों में दर्सावी छे जे मां आ योग्या वाइस मां फीट करे ली छे अने आई ये तमें जुई सको छो के आ वाइस मां बरबर फीट नथी करे ली आ फिगर में जो ही सको छो के वाइस मा जारे फीट करी छे आ श्टीप नो प्योक करी छे नटबोल साथे आ गोडाकार आकार नो जॉब छे जे मा आवीरीते फीटिंग करी सकाए छे जो आवीरीते होए तो आपड़े योग्या फिनिसिंग मल से नहीं तो आपने जें फिगर में दज़से आप मुझा बन्ने साइडे मशीनिंग करवो जो जो आपने योग्या माप साइज मली सके नहीं हवे आपने जोयू के जौब ने पकड़ा माटे आने जौब ने वाइस नो उप्योग करवा मावे छे तो मोटा जौब माटे आपने प्लेइन वाइस नो उप्योग करिये छे जारे नाना जौब माटे आपने श्वीवेल वाइस नो उप्योग करिये छे आम मसीनिंग दर्मियान आपने खास कालजी राखवी जरूरी छे कि जारे आपने मसीनिंग चालू करी एत्यारे सवती पहला आपने ग्रिसिंग पच्छी नो टेवल साफ हो जुए तो पच्छी रेम नी बरबर माप साइज हो जुए रेम नो श्ट्रोक बरबर हो जुए जेती करीने तमने योग्या समय मा तमने जुरूरी जुब तमने योग्या टाइम में मली रहे आम जो ना कर सो तो तमने योग्या रेम नो ना कर तो तमने योग्या जुब तमने योग्या समय तमने आपी सको नहीं तो आखास कालजी राखवी जरूरी छे तो आपड़ो आजनो आज टोपिक पूरो थाजे ठैंक यू झालब तो कंब